अब बहुत एज़ी टेस्टी एंड हेल्दी नास्ता की रेस्पी लेकिया हूं यह बहुत जट पर बन जाता है इसको बनाने में बिल्कुन भी टाइम नहीं लगता है तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है यहाप एक मूली और एक गाजर इसको मैंने अच्छे पानी से तो आप जहें तो इस रेस्पी में इसकी पत्यों का भी यूज कर सकते हैं आप इसको भी इसमें कट करके डाल सकते हैं तो अब गाजर के भी आगे और पीछे वाले पाट को कट करके हटा देंगे तो इस तरह से हम हटा देंगे तो मूली में छोटे-छोटे रोय टाइप की निकले होते हैं, जिसे हम इस चाको से इस तरह से कर देंगे, तो बहुत आसानी से रिमूव हो जाएंगे, तो इस तरह से हमें कर देना है, और गाजर में भी इसी तरीके से होते हैं, तो उसको भी हम चाको से ऐसे कर देंगे, तो इसके जितने भी रोय हैं वो सब निकल जाएं सबसे पहले मैं गाजर को कदू कस कर रहे हूं तो एक गाजर को हम पूरा कदू कस कर लेंगे अगर आप इसको ग्रेट नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको बारीक बारीक कट करके भी ले सकते हैं तो एकदम बारीक हम को इसे काटना है और उसे भी हम अपनी रेस्पी में यू लेंगे दो कप आता यहां पर डालेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर इसे बढ़िया ऐका नास्ते में और यहां पर मैं लिया है आधा चमच मिर्श का पाउडर और इसमें हम एक चमच डाल देंगे नमक तो अब इन सारी चीजों को पहले हम आठे में मिक्स कर लेंगे तो देखिए इसमें सारी चीजे मिक्स हो गई है अब इसमें हम पानी डालके इसका पेश्ट त्यार करेंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम पेश्ट त्यार करेंगे तो देखिए हमें इस तरह का इसका पेश्ट त्यार करन हुग है जादे सही नहीं करेंगे क्योंकि अभी हम इसमें वीज्यटेबल भी डालें तो इसका पानी इसमें आप होछाइगा तो अब इसको अथक देंगे फांच मिनट के रिष्ट के लिए तो देखे पांच मिनट हो गया है अब इसके सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूं गाजर डालेंगे पाद हम इसमें डाल देंगे और यहां पर मैंने लिया है एक मेडियम साइज की प्याच जिसको मैंने बारी कट करके लिया है इसको भी इसमें हम डाल देंगे तो पना झाट है अधे ही तो इसमें अधे बीद कम जादा कर सकते हैं तो देखें सारी शीके मैं यह और बांटेबस यह पनों मिंग्सकाला में रखाए हम आप एड़े कर लिजू तो देखिए अभी इसको हम conservative तो सारी वेजिटेबल डालने के बाद अगेर आपको लगता है कि बैटर अभी थोरा सा गाड़ा है तो आप इसमें थोरा सा पानी और एड़ कर सकते हैं तो मुझे थोड़ा सा बैटर गाड़ा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा इसमें पानी एड़ किया है अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखे इस तरह का बैटर हमें चाहिए नहीं जादा गाड़ा होना चाहिए और नहीं जादा पतला होना जाहिए तो देखिए बैटर हमारा रेडी हो गया है तो चलिए अब हम नास्ते को बनाते हैं तहाँ पर मैंने लिया है पैन और इसमें मैं लगा रही हूं और अब हम इसमें डालेंगे बैटर को एक हम चमश ले लेंगे उसी मेंसे इस बैटर को डाल के हम फैला देंगे तो से अपने एकॉर्डिंग रख लिए छोटा बड़ा जैसे भी बनाना हो तो ज्यादा पतली लेयर इसकी नहीं करना है ना ही ज्यादा मोटी लेयर करना है तो देखिए इस तरह से मैंने इसको फैला दिया है अब देखिए नीचे से यह पक गया है तो इसके उपर से हम थोड़ा स आल लगा दिंगे तो यह मेने चम्च से थोड़ा से आयल डाल दिया है जूब नीचे से पक ग जाएगा तो फिर को एक पल्टे की पम पल्डों सॉत है को प्लट देंगे और नीचे से भी इसको से फेकल सुर्दे इस को उन्योंत सिम गभी मतना प्रेश करते जाएँ कर दोन और लुए तरफ इसको वह बढ़िया आने इस तक थे Alan Li लेना है जो देखे से इसमें यहां बढया तरफ से बढया सा कल अगिया थे अगजी दोनु तरफ से बढ़िया सा कलार आगया है तो देखिए यमी यमी नास्ता बनके रेडी हो चुका है तो देखिए कितना ये हेल्दी नास्ता लग रहे हैं और बहुत ही ज्यादा ये टेश्टी लगता है खाने में तो आप भी बार जरूर इसको बनाकर टा किजिए और अपना इस्पेरियंस मुझ से जरूर से हिर की जि तो इस नास्ते को आप सौस के साथ चटनी के साथ चाय के साथ किसी भी तरह से आप इसको सर्व कर सकते हैं